चेतरी नौरात्रे का पाँछवा दिन रहा है और मान लो कि आपके घर में किसी बच्चे की लड़के की या लड़की का या मंगल विवाह नहीं हो रहा हूँ या शादी नहीं हो रही हो या उस लड़के लड़की के लिए बहुत प्रयास कर लिया अपने उसकी शादी हो ही न उसका मंगल विवा नहीं हो रहा तो ये देवी भागवत में स्पष्ट कहा गया है देवी भागवत में वर्णन किया गया है देवी भागवत में वर्णित किया गया है और देवी भागवत में कहा गया कि आम का जो पत्ते होते हैं आम का जो पत्ता होता है आम का जो पल्लव ह होता है उस आम के पत्ते पर हल्दी और सिंदूर इन दोनों से स्वस्थिक का निर्मान किया जाए देविभागवाद का संभाद है बहुत ध्यान दना मारज जिन कन्याओं का विवाना हो पंचमी के दिन नवरात्रे की कोई सिवी पंचमी मदलब जो पंचमी थी पड़ी कोई पान के पत्ते पर एक ही पत्ते पर जो दो स्वस्थिक बनेंगे एक हल्दी का बनेगा एक सिंदूर का बनेगा बस अंतर इतना है जो हल्दी का स्वस्थिक है उस पर कंकू के चावल अर्थात रोली के चावल रोली कंकू के चावल रखना है और जो सिंदूर का है उस पर हल प्लदी के चावल रखना इतना रखकर जिस लड़का लड़की का विवा नहीं होता उसके हतेली पर रखकर उसका नाम और गोत्र बोलकर महराज उसको ले जाकर नीम के पड़ के नीचे उसको रख दिया जाता है मातर साड़े तीन या चार महिने ऐसे रहते हैं जिसके अंतर उस लड़का लड़की का विवा पका हो जाता है जिसका विवा नहीं होता केवल उसी के लिए